तो आइए आप सभी को यहां पर हम सिखाने चलते हैं कि जितने भी क्वेश्चंस आप सभी ने बनाए, कुछ का कहना है कि सर जहां डिस्काउंट वाला टॉपिक आ रहा है ना जर्नल एंट्री, उसका ledger बनाने में थोड़ा तकलीफ हो रहा है। तो आइए आप सभी को हम वो सिखाते हैं कि केवल उन्हीं जर्नल एंट्री पर हम लोग फोकस करेंगे, केवल उन्हीं जर्नल एंट्रीज पर हम लोग फोकस करेंगे जिनमें कि डिस्काउंट आता है, और देखेंगे कि उस जर्नल एंट्री का जिसमें डिस्काउंट आता है उसका ledger कैसे बनेगा। तो आइए सीखते हैं। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए एक एग्जांपल लेते हैं। अगर हम कहें कि cash received from cash received from Mohan rupees four thousand five hundred and allowed him discount, ऐसे ही ना मिलता है जी, अलाउड हिम डिस्काउंट, यानी कि रुपीज कितना फाइव हंड्रेड मान लीजिए। ऐसा कोई ट्रांजैक्शन दिया हुआ है कि मोहन से रिसीव हुआ कैश पैंतालीस सौ रुपया और उसको हमने पांच सौ रुपया डिस्काउंट दिया, ठीक है। तो सर इसका जर्नल एंट्री क्या होगा? तो जर्नल एंट्री अब तो लॉजिक्स आप लोगों को बताना नहीं, आप लोग ऑलरेडी जानते हैं, डायरेक्ट एंट्री बता सकते हैं। बोलिए, कैश आया तो कैश account डेबिट, और हमने डिस्काउंट दिया है तो हमें लॉस हुआ है तो वो भी डेबिट, डिस्काउंट account डेबिट, और टू मोहन से मिला है तो टू मोहन से account, यही होता है ना सर। पैंतालीस सौ रुपया कैश आया तो कैश account डेबिट के सामने पैंतालीस सौ रुपया, पांच सौ रुपया का डिस्काउंट दिया है तो डिस्काउंट account डेबिट के सामने पांच सौ रुपया, और टू मोहन से account पांच हजार रुपया। कोई दिक्कत? ठीक है। तो ये हो गया आपका जर्नल एंट्री। उसके बाद ledger जरा सीखते हैं कि ledger क्या है। तो देखेंगे इस जर्नल एंट्री को ledger बनाना है, और ledger की बात करें तो आप लोगों ने जैसे कहा कि सर डिस्काउंट में केवल दिक्कत थोड़ा बहुत आ रहा है, तो आइए सीधे हम लोग ledger बनाते हैं किसका, डिस्काउंट का, डायरेक्ट, राइट। तो आइए यहां पर छोटा सा फॉर्मेट खींच लेते हैं डिस्काउंट account का, डिस्काउंट account ledger है ना, और ledger का फॉर्मेट तो आप सभी जानते होंगे, कुछ ऐसा होता है, टी शेप में खींच लेंगे इसको, है ना। ये अमाउंट हो जाएगा, ये एल एफ हो जाएगा, जे एफ हो जाएगा, राइट। उसके बाद ये पार्टिकुलर और इधर डेट, डेबिट साइड हो गया पार्टिकुलर, राइट। यहां पर फिर से डेट आएगा क्रेडिट साइड में, फिर पार्टिकुलर आएगा, उसके बाद जे एफ आएगा और फिर क्रेडिट अमाउंट आएगा। Done sir. तो जरा ध्यान दीजिए, यहां पर जर्नल एंट्री अगर आप लोग देख रहे होंगे तो देखेंगे कि सर कैश account डेबिट के बाद डिस्काउंट account भी डेबिट हुआ है और फिर वन account, और हमें केवल और केवल डिस्काउंट account का ledger सीखना है। तो डिस्काउंट account का ledger का फॉर्मेट हमने खींच दिया है और फॉर्मेट में ledger का ट्रीटमेंट आप लोग जानते हैं कैसे होता है, बता रखे हैं कि देखेंगे कि जर्नल एंट्री में जिसका भी account हम बना रहे हैं, जैसे डिस्काउंट account, journal entry में देखेंगे कि डिस्काउंट कौन से साइड में है, डेबिट साइड में है या क्रेडिट साइड में है। तो देखिए कौन से साइड में है, डेबिट साइड में है, तो डेबिट साइड में आ जाएंगे और डेबिट साइड में आके अपोजिट वाला account यानी क्रेडिट साइड वाला account को लिख दिया जाएगा। तो यहां पर कौन सा वाला account लिखेंगे, टू मोहन्स account, क्योंकि क्रेडिट में तो वही है, तो टू मोहन्स account लिख लेंगे। आया क्या बात समझ में? डेट अगर दिया होगा, जैसे मान लीजिए यहां पर डेट दिया था सात तारीख आठवां महीना दो हज़ार तेईस, तो यहां लिख लिया जाएगा दो हज़ार तेईस अगस्त, अगस्त होगा ना, अगस्त सात डेट लिख लेंगे, कोई दिक्कत किसी को? और आपने क्या देखा अभी अभी कि सर डिस्काउंट account डेबिट में है तो डेबिट साइड में आ गए और अपोजिट वाला account लिख दिए टू मोहन account. अब चूंकि आप जानते हैं कि जे एफ में कुछ नहीं लिखते हैं तो नहीं लिखेंगे, लेकिन अमाउंट तो मैंने बताया है कि जिसका account बनाते हैं अमाउंट उसी का लिखते हैं। तो account किसका बना रहे हैं, डिस्काउंट का, तो अमाउंट किसका लिखेंगे, डिस्काउंट का। और डिस्काउंट का अमाउंट कितना है देखो पांच सौ, तो केवल पांच सौ लिखेंगे। मतलब इससे क्या सीख मिलती है सर? इससे सीख ये मिलता है कि डिस्काउंट account आप बना रहे हैं और मोहन नाम के व्यक्ति को पांच सौ रुपया का डिस्काउंट आपने दिया है। डेबिट में लिखने का मैंने खर्चा एक्सपेंस लॉस है, तो ये पांच सौ रुपया आपने मोहन नाम को, मोहन नाम के व्यक्ति को पांच सौ रुपया का डिस्काउंट आपने दिया है, इससे ये पता चलता है। समझ रहे हो बात? इसीलिए यहां पर पांच सौ रुपया लिखेंगे। अगर मोहन के सामने पूरा अमाउंट लिख देते यहां पर पांच हजार, पांच हजार अगर यहां पर लिख देते तो सर हिसाब किताब आप डिस्काउंट का कर रहे हैं ना, डिस्काउंट account बनाने का मतलब कि आप हिसाब किसका कर रहे हैं, डिस्काउंट का कर रहे हैं, तो अमाउंट भी तो आपको डिस्काउंट वाला ही बताना होगा ना। पांच हजार आप यहां लिख दीजिएगा तो सर फिर डिस्काउंट का हिसाब किताब पांच हजार का थोड़ी है, डिस्काउंट का हिसाब सिर्फ और सिर्फ पांच सौ रुपया का है, इसलिए पांच सौ रुपया ही केवल लिखा जाएगा। समझ गए बात? एक और एग्जांपल देखते हैं, एक और जर्नल एंट्री देखते हैं और उस जर्नल एंट्री को भी इसी में बनाएंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आठ अगस्त को एक ट्रांजैक्शन हुआ, आठ आठ दो हजार तेईस को कौन सा ट्रांजैक्शन हुआ सर? तो paid to Ram, paid to Ram rupees to paid to Ram rupees nineteen hundred fifty, कोई दिक्कत? एंड रिसीव्ड, यहां पर मिलेगा ना, एंड रिसीव्ड डिस्काउंट। अरे हमने किसी को पैसा दिया तो डिस्काउंट हमें मिलेगा ना, and received discount rupees fifty, कोई दिक्कत?
तो ये हो गया आपका journal एंट्री। अब इस journal एंट्री को अगर बनाए तो पैसा पेड किया है राम को, तो राम के पास पैसा गया तो राम से account डेबिट। हमने कैश पेमेंट किया है तो टू कैश account और टू डिस्काउंट account, ठीक है। Ram account debit to cash है तो टू कैश कितना रुपया लिखेंगे, कैश कितना गया हमारे पास से उन्नीस सौ पचास रुपया, हमें डिस्काउंट कितना मिला है पचास रुपया, और राम दो हजार रुपया। अब देखो यहां पर एक चीज और समझने वाली बात है, एक तो ये तरीका होता है कि डिस्काउंट चाहे आपने दिया चाहे आपने डिस्काउंट लिया, उसको केवल डिस्काउंट account के नाम से दिखाइए, चाहे डेबिट में जाए चाहे क्रेडिट में जाए। अगर आपने ऐसा दिखाया है journal में तो फिर तो ledger एक ही बनेगा ना, डिस्काउंट account केवल। जब डेबिट में डिस्काउंट आएगा तो डेबिट साइड में जाके लिखेंगे, और जब डिस्काउंट क्रेडिट में आएगा तो क्रेडिट साइड में आके लिखेंगे। तो अगर आपने journal ऐसा किया है तो ऐसा फॉर्मेट बनेगा और एक ही account बनाएंगे डिस्काउंट account का, ठीक है। आइए तो जैसे देख लेते हैं क्या होगा। तो डिस्काउंट account क्रेडिट में है तो क्रेडिट साइड में आ जाएंगे, और क्रेडिट साइड में आके लिखेंगे बाय अपोजिट वाला account. अपोजिट वाला कौन सा है, राम्स account. कितना रुपया सर, तो जिसका account बनाते हैं अमाउंट उसी का लिखते हैं। तो अमाउंट डिस्काउंट का कितना है तो पचास रुपया लिख देंगे, डेट डाल देंगे, कौन सा डेट है दो हज़ार तेईस अगस्त आठ, कोई दिक्कत। अब ट्रांजेक्शन अगर खत्म हो गया तो आप सीडीबीडी कर सकते हैं, सीडीबीडी करना तो जानते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पोस्टिंग समझ गए, मेन दिक्कत पोस्टिंग में आती है। पोस्ट सीडी इक्वल, चार काम होते हैं, पोस्ट सीडी इक्वल बीडी, खत्म। तो ये होते हैं सर, ये पोस्टिंग आसानी से समझ में आ रहा है, जिसका account बनाएंगे अमाउंट उसी का लिखेंगे, लेकिन पर्टिकुलर में अपोजिट वाला account लिखना है, कोई दिक्कत। लेकिन ये तब होगा, ऐसा ट्रीटमेंट तब होगा जब डिस्काउंट account चाहे आपके लिए एक्सपेंस लॉस हो तो केवल आपने डिस्काउंट लिखा है, और इनकम गेन्स हो तो भी आपने केवल डिस्काउंट लिखा है। हाँ, बशर्ते साइड आपका बदल गया है, पहले डेबिट में लिखे थे अब क्रेडिट में लिखे हैं। लेकिन ledger का कंसेप्ट ये कहता है कि सर डिस्काउंट अगर आप किसी को देते हैं तो वहां पर डिस्काउंट अलाउड account लिखिए, और अगर आपको डिस्काउंट मिलता है तो डिस्काउंट रिसीव्ड account लिखिए। और फिर ऐसी परिस्थिति में जब आप यहां पर अगर डिस्काउंट दिए हैं तो यहां आपको लिखना होगा डिस्काउंट अलाउड account, समझ गए बात। और यहां डिस्काउंट आपने लिया है तो यहां लिखेंगे डिस्काउंट रिसीव्ड account. और ऐसे परिस्थिति में देखेंगे कि अब दोनों ही अलग अलग शब्द हो गए, और इसलिए अब ledger दोनों का अलग अलग बनेगा। एक का डिस्काउंट अलाउड account बनेगा तो दूसरे का डिस्काउंट रिसीव्ड account बनेगा। कोई दिक्कत किसी को? तो सर अगर journal ऐसा हो तो ledger कैसे बनाएंगे? तो उसके लिए हमें दो फॉर्मेट अब खींचना होगा। तो आइए थोड़ा छोटा छोटा फॉर्मेट खींच के देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि डिस्काउंट अलाउड account सबसे पहले बना के देख लेते हैं, है ना। छोटा छोटा फॉर्मेट कर लेते हैं दोनों को।
दोनों को फॉर्मेट छोटा छोटा करके देख लेते हैं। जैसे देखिए, अगर मान लीजिए फॉर्मेट छोटा बनाएंगे, छोटा छोटा लिखेंगे, थोड़ा आप लोग भी एडजस्ट कीजिएगा, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले कौन सा बनाएंगे ledger? Discount, discount allowed account, समझ रहे हो? बोलो। तो देखो इसका फॉर्मेट खींच लेंगे, ठीक है। ये हो गया क्रेडिट साइड का अमाउंट, ये जे एफ, ये हो गया आपका पार्टिकुलर, ये हो गया डेट, फिर से ये हो गया अमाउंट, और ये हो गया आपका जे एफ, ये हो गया पार्टिकुलर, और ये हो गया डेट, डेबिट साइड और ये क्रेडिट साइड। Done sir. और ऐसे ही एक फॉर्मेट बना लेंगे हम लोग डिस्काउंट रिसीव्ड account का, ठीक है। जल्दी जल्दी फॉर्मेट खींच लेंगे, बीच से बांट लेंगे। ये हो गया आपका डेट डेबिट साइड, ये हो गया पार्टिकुलर, है ना, ये हो गया जे एफ, ये हो गया अमाउंट, फिर से ये डेट, फिर ये पार्टिकुलर, इधर जे एफ, है ना, और इधर अमाउंट। चलो ध्यान दो, तो सिंपल सा मान लो ये फॉर्मेट है, जगह की कमी है तो आप लोग थोड़ा एडजस्ट कीजिए। समझ में आ रहा है सबको? अब देखो पहला journal जब हम लोग देखते हैं तो उसमें लिखा है cash account debit, discount allowed account debit to Mohan account, यही लिखा है ना। अब डिस्काउंट अलाउड account है तो डिस्काउंट अलाउड account अगर बनाते हो तो देखोगे कि डिस्काउंट अलाउड कहाँ है, डेबिट में है, यहाँ account डेबिट लिख देना है ना, डेबिट में है तो डेबिट साइड में आएंगे, अपोजिट वाला account लिखेंगे तो डिस्काउंट अलाउड के अपोजिट में क्या है, मोहन, तो लिखेंगे to Mohan account, to Mohan account. किसी को दिक्कत? लेकिन जिसका account बना रहे अमाउंट उसी का रहेगा, तो डिस्काउंट अलाउड account का अमाउंट कितना है, पांच सौ, तो अमाउंट लिखेंगे केवल पांच सौ और डेट डाल देंगे, जो भी डेट होगा, डेट कौन सा है तो दो हज़ार तेईस अगस्त सात। किसी को दिक्कत? अब डिस्काउंट अलाउड account आगे दिख ही नहीं रहा है तो काम खत्म उसका। अब सीडीबीडी, तो सीडी कर सकते हैं आप लोग इधर आकर के दो हज़ार तेईस अगस्त इकतीस टू हाँ सॉरी बाई साइड है ये, तो बाई बैलेंस सीडी कितना रुपया, फाइव हंड्रेड, दोनों तरफ इक्वल कर देंगे, फाइव हंड्रेड, इधर भी फाइव हंड्रेड, और फिर सीडी हुआ है तो अपोजिट साइड में डेबिट साइड में आके टू बैलेंस बीडी कितना रुपया, पांच सौ, और यहां पर लिख देंगे सितंबर एक। कोई दिक्कत? फिर आ जाएंगे डिस्काउंट रिसीव्ड account पे, तो देखेंगे डिस्काउंट रिसीव्ड account कहाँ है, पहले वाले एंट्री में तो नहीं दिख रहा है, दूसरे वाले एंट्री में देखिए दिख रहा है ना, यहाँ पर डिस्काउंट रिसीव्ड account यही है ना। तो सर डिस्काउंट रिसीव्ड account आप देखेंगे कौन से साइड में, डेबिट में या क्रेडिट में? Of course sir discount receive income होता है तो क्रेडिट में ही दिखेगा, सिंपल सी बात है, इनकम को क्रेडिट किया जाता है, traditional approach, golden rule, nominal account, income को क्रेडिट किया जाता है, तो इनकम हुआ तो क्रेडिट में लिखे हैं, तो क्रेडिट में लिखे हैं तो क्रेडिट साइड में आएंगे, अपोजिट वाला account लिखेंगे, तो अपोजिट वाला account कौन सा है, यानी डेबिट वाला कौन सा है, राम, तो लिखेंगे बाय राम्स account, लेकिन अमाउंट उसी का जिसका account, अमाउंट उसी का account जिसका, तो account जिसका किसका है account, डिस्काउंट रिसीप्ट, तो देखेंगे डिस्काउंट रिसिप्ट के सामने अमाउंट कितना लिखा है, पचास रुपया, तो लिख देंगे पचास रुपया, डेट डाल देंगे जो भी डेट होगा दो हज़ार तेईस अगस्त आठ, खत्म। अब आगे कोई एंट्री है नहीं तो इसको क्या कर देंगे, सीडी। क्या करेंगे इसको, तो सीडी किधर करेंगे, अपोजिट साइड में, तो अपोजिट साइड में जाएंगे, लिखेंगे टू बैलेंस सीडी कितना रुपया, पचास रुपया, दो हज़ार तेईस अगस्त आठ लिख देंगे, सॉरी इकतीस, सीडी है ना तो अगस्त इकतीस हो जाएगा। किसी को दिक्कत? अब दोनों तरफ क्या कर देंगे, इक्वल कर देंगे, बोलो पचास पचास रुपया। सीडी के बाद क्या होता है, बीडी, जो कि सीडी के अपोजिट साइड में होता है, अपोजिट माने उल्टा वाला साइड, उल्टा वाला साइड माने अगर सीडी डेबिट में हुआ है तो बीडी क्रेडिट में होगा, तो क्रेडिट साइड में आगे लिखे बाई बैलेंस बीडी, और जितना सीडी का अमाउंट उतना ही बीडी का अमाउंट, और डेट डाल देंगे। डेट कौन सा होता है, अगले महीने का एक तारीख, तो अगस्त के बाद सितंबर का एक तारीख को दिक्कत, खत्म दोनों account. सीख गए? तो क्या दोनों account में कोई दिक्कत है किसी को, चाहे डिस्काउंट अलाउड account हो या डिस्काउंट रिसीव्ड account? हालांकि आप लोग से यही कहेंगे कि अलग अलग बनाइएगा, मतलब ऐसे बनाइएगा जैसे अभी सिखाए हैं। समझ गए बात? और चलिए पूछिए, कोई और सवाल है क्या आप लोग के मन में? हाँ
आउटस्टैंडिंग रेंट पेड दिया होगा तो एंट्री।
हाँ, ये तो स्पेशल एंट्री है, तुम कहाँ थी स्पेशल एंट्री क्लास में? आउटस्टैंडिंग रेंट कोई बताएगा? नहीं, इसने पूछा है outstanding rent paid, outstanding rent का एंट्री आप लोग सीखे होंगे, आउटस्टैंडिंग रेंट पेड का एंट्री इसने पूछा है। चलिए, तो आउटस्टैंडिंग रेंट पेड का एंट्री तो बाद में बताएंगे, पहले आउटस्टैंडिंग रेंट का एंट्री बता लीजिए, फिर हम लोग पेमेंट का भी एंट्री सीख लेंगे अभी। चलिए, कोई बताएगा क्या? अगर रेंट दिया तो rent account debit to cash account होता है, लेकिन रेंट अगर बाकी लगा दिया तो आउटस्टैंडिंग रेंट, तो एंट्री बताइए, journal एंट्री बताइए, रेंट, यस, Rent account debit to outstanding rent account, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। Rent account debit to outstanding rent account. लेकिन जो रेंट बाकी लगाया है वो कभी तो पेमेंट करेंगे, आज जब पेमेंट करेंगे तो एंट्री क्या होगा? चलो आगे कुछ भी बोलने से पहले आगे कुछ भी बोलने से पहले मैं छोटा सा सवाल पूछना चाहूंगा कि आपने अभी अभी जो एंट्री किया था rent account debit to outstanding rent account, तो इसमें आउटस्टैंडिंग रेंट को आपने क्रेडिट क्यों किया? modernapproach के अनुसार बताइए जल्दी से। क्योंकि लायबिलिटी बढ़ा यानी कर्जा बढ़ा, क्योंकि पेमेंट नहीं दिए टाइम से तो कर्जा बढ़ा ना, लेकिन वो पेमेंटवा कहियो तो देना पड़ेगा, जहिया देंगे तहिया कर्जा घट जाएगा, कर्जा कम होता है माने लायबिलिटी कम होता है तो डेबिट होता है, तो बोलो ना outstanding rent account debit. आप पेमेंट किए हैं तो टू खत्म। कोई बहुत भारी है क्या? टू कैश अकाउंट खत्म। और कोई किसी के मन में डाउट है journal और ledger चैप्टर से संबंधित किसी को कोई डाउट है? एक भी ट्रांजैक्शन एक भी कॉन्सेप्ट में तो पूछ लो। अच्छा सवाल था इनका, गुड। बोलिए, और किसी को कोई डाउट नहीं है? तो क्या हम ये मान के चले कि ledger में और journal चैप्टर में अब एक भी डाउट किसी को नहीं है? तो पूरा journal चैप्टर का एक एक क्वेश्चन बन चुका है और पूरा ledger चैप्टर का एक एक क्वेश्चन बन चुका है। जिन लोगों ने एक आध क्वेश्चन अभी नहीं बनाया है तो घर जाके बना ले, क्योंकि ऐसा क्योंकि बहुत सारे लोगों ने बना लिया है, सभी लोगों ने बना लिया, एक आध लोगों का बाकी है। सर आप लोग थोड़ा घर पे जाके बना लीजिए, विश्वास मानिए एक भी क्वेश्चन नहीं फंसेगा, क्योंकि ऐसा कुछ दिया ही नहीं है कि फंसे। सब सिंपल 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 ट्रांजेक्शन दिया है, सिंपल एंट्री उनके होंगे, सिंपल सिंपल ledger होगा, कुछ बदलना भी नहीं है। वही चार काम ledger के, बोलना दो चार काम कौन सा? Post C D equal B D, post C D equal B D, मात्र वही चार काम करना है सर, शुरू से क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ग्यारह तक, कोई दूसरा काम नहीं है। चलिए ठीक है, तो मैं मानता हूं कि आज का डा, सारा डाउट खत्म हो चुका है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और अगले क्लास में जब हम लोग मिलेंगे तो एक नए चैप्टर के साथ मिलेंगे, क्या कहते हैं आप लोग? तो सभी लोग प्रेजेंट रहेंगे अगले क्लास में, क्योंकि कोई भी नया चैप्टर जब शुरुआत होता है तो पहला क्लास वेरी इंपॉर्टेंट होता है सर, क्योंकि सारे बेसिक्स बातें उसी में बताई जाती हैं।